हेलो फ्रेंद्स वल्कुम बैक टू माई चैनल आज मैं अपने वीवर्स को मैकरम के मोबाइल होल्डर का एक बहुत ही सुन्दर सा डिजाइन बिल्कुल इजी स्टेफ्स में बिल्कुल यूनिक सा डिजाइन बताने जाड़ी हूँ तो फ्रेंट्स अगर आपको मेरा वीडियो बनाने का थरीका अच्छा लगें तो ज़रूरी वीडियो को आप लाइक करें और ज्यादा स dès अब में दोस्तों के साथ सेयर करें और मुझे कमेंट करना ना बूलें साथी मुझे फ्रेसबुक पेज पर डरूर फॉलो करें और मेर वीडियोस डाल लूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें देखिए फ्रेंड्स इसको बनाने के लिए मैंने ग्रीन और पिंक क्लर का मैकरम का कॉंबिनेशन लिया है दुनों एक इतिट बंडल हाफ आफ बंडल से भी कम यूज होगा और मैंने यहां पर हाई इंज का गौल सारोटिं लिया है और यह पंडलू मौटी आपवें पचारवा स्थिप्टी पीस हैं पे BLU मौिच करना चाहे हैं मैंने यहां पर इंपीश तैयक किया है एक मे दो आप चाहें तो पूरभ आाटावे तो 20 ले अदर्वाइस 10 पीस बेल्स में हो जाएगा तो चली स्टार्ट करते हैं इस डिजेन को बनाना तो देखिए फ्रेंज इसका फर्स्ट टेप होगा 1.2 इंच का गोल साडिंग लेना है इसमें 8 पीस ग्रीन कर्ड का कॉर्ड और 2 पीस पिंग कर्ड का कॉर्ड देखिए फ्रेंज फर्स्ट टेप में यहां पर 1.2 इंच का गोल साडिंग लेना है और इसमें हम यहां पर 8 पीस ग्रीन कर्ड का कॉर्ड लेंगे और 2 पीस पिंग का कॉर्ड और इसको डवल पाइपीन के साथ अटेच करना है और सारे कॉर्ड को यहां पर हम 44 मीटर में कर लेते हैं अब यहां पर नीचे का फर्स्ट कॉर्ड लेंगे इसके उपर सारे कॉर्ड को ऊपर की तरफ हम बाइपिन कर लेते हैं कर दिच्ट को अबना फंचिता लेते हैं आप्ट वर्स्ट नीचे कर लिड़ सेपिते हैं झाल ओेते हैं यश्ट के वाट शर्म कि दॉब स्वेशा पाइब घ्राइब करें यार्स्ट कर दूए मितीक उपर में हम एक मोथी लगा लेंगे एक ब्लू गुलर का बीट्स लगा लिया है ने अब इसके एक कॉट से हम पाइप इन करेंगे और दूसरे कॉट को हम फाइप टाइंज गोल गोल घुमा लेंगे एक बार पाहर की तरफ एक बार अंदर की तरफ एक बार को इधर निकाल करके त्री पूर फाइव फाइव है यहां फर्स्ट पिंक रख जो यहां पर कॉर्ड है इसमें एक बोदी लगा लेंगे करें करें अपने बारे कि दोड़ और भारे कि प्रवार बारे कि आपके कि अवादार इजा प्रप्राइब जोगा आपक तो डिले कि आपके यह कि आपके यह हैं सब्सक्राइब करें दो लाइन यहां बन गया है अब थर्ड लाइन भी हम ऐसे ही बना ले बना लेंगे इसके उपर सारे को ऊपर के एक कट में हम होती लगाते हुए झाल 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 तो देखिए फ्रेंज इधर भी मैंने हाँ पे अब हम इधर भी मैंने इधर भी मैं बना लिया है अब हम ऐसा बनाइएंगे इसके लिए देखिए उपर और एकड लेंगे गल को दूसरे कॉर्ट को जहां से देखिएगा इधार पर Specialist our second we go और second we go south कर वहां से लेंगे और third Qat से दोनों को को फॉर्स और सेटांद दोनों को शुवीन करआ यहां पर टोटल 13 झाल ताइस की फॉर्सट-इस राइब करिए फॉर म्य ओ कौड को भी अब यहां पर फॉर कौड को फिर्थ नंबर के निचे से ने फिफ नंबर का और निकाला है फिफ्थ नमबर के काण से हम पाइपण करेंगे अब यहां पे फाइब काण हो गया है अब फाइब काण से हम को हम सिक्ष नमबर के काण से पाइपण कर लेंगे अब यहां पर 6 कॉड हो गया है अब 7th pink कॉड से हम piping कर लेंगे अब 8 से नमबर के कॉड से 7 कॉड के उपर piping कर लेंगे अब इस स्ट्रिच पर 1 वाइवन करके सारे कॉड को हम खीच लेते हैं यह इस तरह से हो गया अब हम एक वार फिर से नीछे जो कॉड है उसको हम एक वार उपर की तरफ से और एक वार नीचे की तरफ से journeys द्यूज निकाल लेंगे और फिर दूसरा एक बार उपर की तरफ से एक बार नीचे की तरफ से निकाल लेंगे अब यहां पर आप ध्यान रखेंगा फ्रेंज पाइप यहां पर जो हम लोग कर लगाएंगे डिजाइन बनाएंगे वह थोड़ा सा टाइट होना चाहिए अब फिर नेक्स्ट ग्रीन करके कॉर्ड को निकाल लेंगे इस तरह से यह हो गया डिजाइन अब हम नीचे वाला कॉर्ड लेंगे और यहां हम बैक्साइड आएंगे फैक्साइड में जो उपर का डिजाइन है यहां पर यह जो फिर ढूट Artemis?.. बिलकुल यहां का उब पर का डिजाइन है उसमें को हुई इस्टर से निकाल लेंगे इस तरह से और इधर मैंने अल्रेड़ी बना करके रखा है इस डिजाइन को देखी फ्रेंड्स दोनों कॉर्ड को मैंने इस तरह से दो कॉर्ड को ले करके और इसके बीच में मैंने यहां मोती लगा लिया है अब हम दोनों कॉर्ड को पर इस तरह से हम पाइप इन करेंगे तो लेफ्ट कॉर्ड को लेफ्ट साइड और राइट कॉर्ड को राइट साइड की तरफ हम पाइप इन कर लेते हैं पहले हम एक दुसरे के उपर पाइप इन कर लेंगे लेफ्ट कोड के उपर लेफ्ट कोड के तरफ का पुरा पाइपिन कोड को हम पाइपिन कर लेंगे तरफ की कॉड को भी सरे को मैंसे काइपिन करके तयार कर लेते हैं Šeky लेकिंगे फ्रेंज दोनों तरफ की कॉड को मैंने लेफ्ट साइट क OFFICER LEFT मैंने तरफ पिर युद यहां पर फिर से कंचिन्यू करेंगे एक कॉड लेंगे इसके उपर दूसरे नंबर वाले कॉड को हम पाइप इन कर लेते हैं फिर दोनों कॉड लेंगे इसके उपर थार्ट नंबर वाले कॉड को पाइप इन कर लेंगे सेम डिजाइन उपर वाला हम यहां पर रिपीच करें कि अदोगे अब फिर से बाहर की तरफ हम दो लपेटा लगाते हुए पाइपिन कर लेंगे पहले पिंक वाले कॉट को पिर से नीचे वाला जो कॉड़ है इसको हम उपर की तरफ यह वाला जो हूंक है इस तरह से यह हेड है इस हेड में हम मैंने दोनों तरफ यह डिजाइन फिर से बना लिया है अब फिर से हम यहां पर दोनों कॉड में एक एक मोथी लगा लेंगे अब बीच में दोनों कॉड की बीच में हमने यहां पर एक मोथी लगा लिया है पहले एक तरफ लिफ्ट तरफ वाले कॉड को हम पाइपन कर लेते हैं लेफ्ट साइड के सारे कॉड पे अब राइट साइड वाले सारे कॉड को हम राइट साइड पाइपन कर लेंगे देखे फ्रेम्स उपर से हम एक-एक कॉड और लेंगे और ऐसे ही हम प्लेन सिंपल पाइपन कर लेते हैं इस तरफ भी उपर का कॉड लेंगे सारे कॉड को पाइपन कर लेंगे कर लेंगे देखे फ्रेंज इस तरह से दुनों कॉड दुनों तरफ आ गया है इसको मच्छे से पहले सेटिंग कर लेंगे थोड़ा सा अब यहां पे बीच का फोर कॉड लेंगे उसे एक नॉट सिंपल स्कॉड नॉट लगा लेते हैं कर लेंगे बीच लेंगे इसक्रा लेंगे नॉट लाँ कर लेंगे इसक्षण सेंगे अब बीचे सेट। में आपशान ही आपपा स्वागर नहां है लगाने के बाद हम दो 1.25 मीटर का दो एक्स्ट्रा पिंक कॉड लेंगे और उपर की तरफ हम अटैच कर लेंगे अивать लेंगे. कि इना के लेगे एंगे के पिंगाने को वे एंगे करषके पिंगे और भाई सेलेटा नगाने क में। झाल झाल तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से यह वन टू थ्री फोर फाइब कर नॉट बन करके यह उपर कर डिजेन बन करके तयार है यहां मैंने पूरे में एक मोती लगा लिया है तो यह फाइब फिफ्थ नॉट जो है फिफ्थ नॉट के बीच का दो कार लेंगे और उसमें हम एक मोती लगा लेंगे और मोती लगाने के बाद हम इसको इस तरह से नॉट लगा लेंगे तो यह लाइन हो जाएगा तो देखिए फ्रेंड अब हम यहां पर फोर कोड लेंगे और फाइब के बीच में हम यहां पर पाउच के लिए हम यहां डिजाइन बनाना स्टार्ट करेंगे तो यहां पर वन टू थी फोर फाइब नॉट है अब फोर नॉट लगेगा अब वन टू थी फोर नॉट लग गया है अब फिर से फाइब नॉट लगेगा झाल झाल तो देखिए फ्रेंज इस तरह से मैंने आपको 123 लाइन बनाने का तरीका बताया है तो 123 लाइन से बना है वैसे हम आगे डिजाइन पाउच का 10 से 12 लाइन ये 15 लाइन तक बना करके डिजाइन को तयार कर लेंगे तो देखिए फ्रेंज इस तरह से मैंने यहाँ पर यह मोती के नीचे का से काउंट करेंगे हम 1234567891012139 मैंने बना करके तयार किया है अब हम उपर की तरफ पाउच को बुनेंगे तो देखिए फ्रेंज अब हम यहाँ पर एक मैंने छोटा सा कॉर्ड लिया है पिंक कलर का उसको हम यह वाला जो नॉट है इस नॉट का जो यहाँ पर हेड है कॉर्ट को कट किया है सारे कॉर्ट को मैंने हाप पर बन मीटर में कट किया है इसको हम अटैच कर लेंगे लेकी फ्रेंज यहां हम एक मोती और एक नॉट एक मोती और एक नॉट लगा लेंगे इस तरह से मैंने यहां पर टेन कॉर्ड को अटैच कर लिया है अब हम यहां पर दो नॉट के बीच का फोर कॉर्ड लेंगे सेंटर के दो कॉर्ड में हम यहां पर एक दो नॉट लगा करके इस डिजाइन को आगे बढ़ाएंगे इस तरह से सेकेंड लाइन कंप्लीट करेंगे देगे फ्रेंड सेकेंड लाइन बन करके तयार है अब यहां पर सेकेंड लाइन में देखिए हम इसको कॉर्ड को इधर कर लेते हैं एक कॉर्ड को साइड वाले कॉर्ड को दिश्ते की कनेक्ट हो जाएगा और फिर देखिए फ्रेंड इधर निकाल लेंगे अब हम उसके जस्त नीचे का जो होल है इधर से हम कॉर्ड को ऊपर कर लेंगे अब यहां पर सेंटर का दो कॉर्ड ले लेंगे उसमें एक मोती लगा करके और टू नॉट लगा लेते हैं इसी तरह से हम थार्ड लाइन पूरा कंप्लीच कर लेंगे और फॉर्थ लाइन भी से हम असे ही दो नॉट के बीच नॉट लगाते हुए इस तरह से हम यहां तक बना करके डिजाइन को कंप्लीच कर लेंगे देखे फ्रेंड अब हम यहां पर वन टू थी फॉर लाइन बना लिए है यहां पर वन टू ढूंट है अब फार तरह से ओपर कर ले लेंगे और नीचे का नीचे का नौट है उसमें से फीर लें लेंगे इस ग्रीन कडा को फेला हो कि पीछे कर देंगे और इस पीघर इस रकाले कॉप लेंगे लेंगे decision कोड़ को खीच लेंगे इस तरह से करेंगे अच्छ वाँ करेंगे झाल झाल यहां पर हम यहां बेल्स लगा लेंगे अब इस तासी यह मोबाइल हैंगर जो है वह बिल्कुल बनकर के तैयार हो किया है तो हम उपर की तरफ पाइपन करेंगे इसके लिए मैंने वेस्टेज में से एक कॉड ले लिया है इसको हम हलका सा मेल्च कर लेते हैं और यहां पर चि की तरफ से दो बार हम लगा लेते हैं डिजाइन को अब फिर से हम यहां पर एक मोटी लगा लेंगे झाल तो देखिए फ्रेंग्स इस तरह से मैंने यह मोबाइल हैंगर का एक बहुती सुन्दर सा डिजाइन और बिल्कुल इजी स्टेप्स में बना करके तयार किया है तो फ्रेंग्स अगर आपको है मेरा वीडियो बनाने का तरीका अच्छे लगे तो जरूर मेरे वीडियो को आप लाइक करें और ज्यादा से दैसे दोस्तों के साथ सेयर करें और मुझे कमेंट करना ना भूले साथ मुझे फेस्बूक पेज पर जरूर फॉलो करें और मेरे यूट्यूब चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें थेंक्यू फॉर वाचिंग मी वाचिंग मी अवा नाइस दे टेक कियर और बाई बाई